ओटीटी के आने के बाद में जो कलाकार उभर कर सामने आए हैं वो वाकई में अनमैचेबल है, क्योंकि ओटीटी के ऊपर ना कलाकारों को अपने आप को, अपने कैरेक्टर्स को, अपने एक्टिंग के शेड्स को एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है। एंड Vikrant Massey कुछ उन कलाकारों में से हैं जो कि चाहते हैं कि उनको सब्जेक्ट किया जाए ऐसे रोल से जो कि वाकई में निभाना कठिन है। Sector 36 करके एक मूवी का ट्रेलर रिलीज हुआ है जो कि नेटफ्लिक्स के ऊपर आने वाली है। ये मूवी दिल्ली में जो निठारी कांड हुआ था उसके ऊपर बेस्ड है। इतना मैंने पढ़ लिया था ट्रेलर को देखने के पहले, तो आई वॉज जस्ट गेसिंग कि यार Vikrant Massey इस मूवी में ऑब्वियस सी बात है पुलिस ऑफिसर का ही रोल कर रहे होंगे, बट टू माय सरप्राइज वो उसमें उस नौकर का रोल कर रहे हैं जिसके के ऊपर आरोप लगे। That means the person who was responsible for the whole कांड। And guess what, police officer का रोल कौन कर रहा है? पप्पी भैया दीपक डोबरियाल। दीपक डोबरियाल को हम लोगों ने दबंग में सलमान खान के साथ देखा, तनु वेड्स मनु में हमने आर माधवन के साथ देखा, एंड इसके अलावा भी जितने भी सपोर्टिव किरदार दीपक डोबरियाल ने निभाए हैं वो सब एक से बढ़कर एक और अपने आप में उम्दा थे। ऐसे में दीपक डोबरियाल को एक ऐसे किरदार में देखना जो कि अपने आप में एक सीरियसनेस कैरी करता हो, अपने आप में एक क्यूरियसनेस कैरी करता हो, वाकई में बहुत शानदार रहा। ट्रेलर को देखने के बाद में एक बात तय है कि जितने भी लोगों को इस कांड के बारे में पता है उनको एक अलग ही पर्सपेक्टिव देखने के लिए मिलेगा। हालांकि कंक्लूजन क्या होगा इस मूवी का या मूवी के आखिर में क्या बताया जाएगा, ये एक ज़रूर सोचने वाली बात होगी, या फिर जो आरुषि वाले पूरे केस के ऊपर मूवीज़ बनी उसी के तरीके से इसको भी शायद ओपन एंडेड छोड़ दिया जाए। दरअसल Vikrant Massey बॉलीवुड के एक उभरते हुए सितारे हैं जिन्होंने पिछले साल कमाल कर दिखाया था। मतलब बारहवीं फेल किसको याद नहीं है। बारहवीं फेल के बाद Vikrant Massey एक से बढ़कर एक प्रोजेक्ट्स का हिस्सा बन रहे हैं। कुछ वक्त पहले उनकी नई फिल्म Sector 36 का announcement किया गया था। अब इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज किया गया है। इस लिटरली डरावनी वाइब्स वाले ट्रेलर में आपको Sector 36 में हो रहे जो पूरे मिस्टीरियस गुमशुदगियां हैं उनकी गुत्थी सुलझाते हुए दीपक डोबरियाल दिखाई देंगे। पुलिस अफसर बने दीपक के सामने जो एक शख्स बार बार आ रहा है वो है Vikrant Massey. Sector 36 film के ऐलान के बाद हर किसी के मन में सवाल था कि क्या ये फिल्म 2006 में हुए निठारी कांड पर बेस्ड होगी। ट्रेलर रिलीज के बाद सह मेकर्स ने इस बात का जवाब भी दर्शकों को दे दिया। ट्रेलर में लिखा है कि यह कहानी असली और वाकई में शॉक कर देने वाली सच्ची घटनाओं से इंस्पायर्ड है। इसके आगे आप ट्रेलर में जो भी कुछ देखते हैं उससे आपको वाकई में निठारी में क्या कुछ हुआ था उन वाक्यों की याद आ ही जाएगी। ट्रेलर की शुरुआत Vikrant Massey थाने में बैठकर इंतजार कर रहे होते हैं और जैसे ही पुलिस अफसर बने दीपक डोबरियाल सामने आते हैं वो चौंक कर उठ जाते हैं। एक थोड़ी सी एबनॉर्मलिटी भी लगती है बट ऐसा होता है। इसके बाद आप जिस तरीके का किरदार विक्रांत ने निभाया है उसके किरदार को बच्चों को अगवा करते, उनको ख़त्म करते हुए और कई खतरनाक और परेशान कर देने वाली हरकतें करते हुए देखते हैं।
एक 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 ऐसे आदमी के किरदार में Vikrant Massey को देखना अपने आप में काफ़ी ज़्यादा डरावना है। उन्हें जब आप स्क्रीन पर इस अवतार में देखते हैं तो आपको एक बहुत ही अजीब सी डार्क सी फीलिंग आती है। जैसे एक सीन में बिना शर्ट पहने विक्रांत आईने में खुद को देखते हुए नाच रहे हैं। इस सीन की वाइब लिटरली बहुत क्रीपी है यार, बहुत क्रीपी है। ढेरों बच्चों के खोने के बाद दीपक डोबरियाल मामले की तहकीकात कर रहे हैं। उनकी जांच उन्हें Vikrant Massey तक भी पहुंचाती है। मामला तब और ज़्यादा पर्सनल हो जाता है जब दीपक की बेटी को ही विक्रांत उठा लेता है। गुमशुदा बच्चों की अनसुलझी गुत्थी को सुलझाने में लगे दीपक की हालत अब खराब है और उनका सीनियर अफसर उन्हें इस केस को छोड़ देने के लिए कह रहा है। क्या दीपक डोबरियाल Vikrant Massey को पकड़ पाएंगे? क्या वो बच्चों को गायब होने और उनकी मौत की गुत्थी को सुलझा पाएंगे? यही फिल्म देखने वालों के मन में भी सवाल रहेंगे। प्रोड्यूसर दिनेश विजन और ज्योति देशपांडे ने इस फिल्म का निर्माण किया है। इसके डायरेक्टर आदित्य निम्बलकर हैं। फिल्म Sector 36 netflix पर 13 सितंबर को रिलीज होगी और मेडॉक फिल्म्स इस मूवी के साथ में जुड़े हुए हैं। भाई मेडॉक फिल्म्स के बारे में क्या कहें, ऐसा लगता है कि आजकल वो समंदर से सोना निकालने का काम कर रहे हैं। आप मुंजिया की बात कर लीजिए, आप सिक्स थ्री टू की बात कर लीजिए, अभी स्काई फोर्स उनकी एक मूवी आने वाली है, आप उसकी बात कर लीजिए, and this movie Sector 36, एक के बाद एक, एक के बाद एक बेहतरीन सिनेमा। छावा का जो उन्होंने टीजर रिलीज किया आम, अ, विकी कौशल के साथ में, वो भी वाकई में काबिल तारीफ था। एक के बाद एक बेहतरीन सिनेमा सामने लेकर मैडॉक फिल्म्स आ रहे हैं। तो देखते हैं इस पिटारे में इस बार उनके जो थैले से मूवी निकल रही है Sector 36, वो कितनी ज़्यादा पसंद की जाती है। कमेंट करके आप अपनी राय ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।